नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 और 13 नवंबर मकर राशि के महाराशि फल के बारे में।
दोस्तों, आप सभी को बता दें कि 60 साल बाद स्वयं मां लक्ष्मी आप पर हो गए हैं मेहरबान। अब आपकी कर्मों का फल आने वाले दो दिनों में आप सभी को प्रदान करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, दरअसल दोस्तों आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि कल से आने वाले यह दो दिनों के अंदर भगवान मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से आपके बहुत ही बड़े बड़े कार्य बनने वाले हैं। भगवान मां लक्ष्मी आपके मेहनत का फल आपको देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और ये ऐसा ग्रहों का निर्माण पिछले 60 साल पहले बना था। दोस्तों, ज्योतिषकारों का कहना है कि आने वाले यह दो दिनों के भीतर आप सभी की राशि के लिए जीवन काल के सबसे बड़े महत्वपूर्ण दिन होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यह समय ग्रहों की जो स्थिति बनने वाले हैं उनमें गज केसरी नाम का शुभ योग रहेगा, साथ ही महालक्ष्मी नाम के राजयोग का निर्माण होगा, जिनके कारण दोस्तों धन से जुड़ी सभी समस्याएं आपके समाप्त होंगे। भगवान मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में आने वाले यह दो दिनों के भीतर आपके बहुत ही सारे ऐसे कार्य सफल होंगे जो कि पिछले समय में रुक गए थे, जिनमें बहुत ही ज्यादा कष्ट हो रहे थे। दोस्तों, वे सारे कार्य अब अचानक से बनने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जिनकी आपने कभी कल्पना भी नहीं किए थे। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि भगवान मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से आने वाले यह दो दिनों में आप सभी के जीवन काल में खुशियों का पहाड़ खड़ा होने वाला है। यानी कि दोस्तों, अब आपकी कदम कदम पर खुशियां कदम चूमेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपका सोया हुआ नसीब भी यह समय मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से चमक जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यह समय आपके जो भी किस्मत पिछले समय साथ नहीं दे रही थी दोस्तों, वे सारे किस्मत आपका साथ देगी। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि यह समय सफलता का एक नया दौर आप सभी के जीवन काल में आने वाले हैं भगवान मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से। और ये ग्रहों की जो स्थिति बनी है, जो गज केसरी नाम का शुभ योग और महालक्ष्मी नाम का शुभ योग है, आपके जीवन काल के सारे कष्ट यह समय दूर करने वाले हैं। परंतु दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि इन समय अवधि में आपको कुछ बातों को ध्यान रखना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि कहीं पर बड़ी व्यवस्था में पैसा लेन देन कर रहे हैं तो दोस्तों आपको बता दें कि हर एक कागज को आप ध्यान से जांच परख लें, क्योंकि दोस्तों यह समय आपके साथ धोखाधड़ी भी स्थिति दिखाई दे रही है। साथ ही साथ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आपके राशि में यह समय स्वयं भगवान मां लक्ष्मी आपके नजर रखे हैं।
मां लक्ष्मी की आसीम आशीर्वाद है तो दोस्तों यकीनन आपके जीवन काल में खुशियों का बड़ा पहाड़ खड़ा होगा। यानी कि दोस्तों जिस क्षेत्र में आप हाथ बढ़ाएंगे उनमें आपको सफलताओं की प्राप्ति होगी। परंतु दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि सावधानियों को रखकर ही आप कार्य करें, क्योंकि दोस्तों मां लक्ष्मी के आसीम आशीर्वाद से आपको बहुत ही बड़े ऐसे संकेत मिलने वाले हैं जो कि आपके कार्य में नुकसान होने से पहले ही सचेत कर देंगे। तो दोस्तों कोई भी संकेत आपको नजरअंदाज नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि भगवान मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल में अब आपको एक नई रास्ता मिलने वाले हैं, जिनमें दोस्तों आपको बहुत ही सारे सुख सुविधाएं मिलने वाले हैं, जिनसे आपको कार्य करने की क्षमता में बढ़ोतरी होगी। जी हाँ दोस्तों, जहां पर दोस्तों आपको लाभ के नए नए मौके मिलने वाले हैं, धन कमाने के कई रास्ते मिलने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान मां लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या खुशखबरियां, क्या क्या चमत्कार करने वाले हैं। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मां लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों मां लक्ष्मी जी की आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, खुशियां आना आपके घर में प्रारंभ हो जाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं भगवान श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे परम ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी और यह ज्ञान, यह बातें आगे चलकर बहुत ही कामयाबी साबित होंगे। दोस्तों ये तीन बातें हैं। आप सभी को बता दें कि जिंदगी एक है, आज ही खुलकर इसे जीने का मजा लीजिए, नो कि दूसरों की बातों में आकर अपने जीवन को बर्बाद कीजिए। जी हाँ दोस्तों, आज तीन ऐसी बातें हम आपको बताने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों लोग आगे बढ़ने में विफल हो जाते हैं, जबकि इनसे बाहर निकलना भी बहुत ही आसान है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहला बात है कि दोस्तों जो लोग मुझसे नफरत करते हैं वह मेरे बारे में ठीक ही सोचते हैं। सभी आपको पसंद करे यह जरूरी नहीं है। ऐसे कई लोग होंगे जो आपसे नफरत करने लगेंगे, जैसा वह आपके बारे में सोच रहे हैं वैसा आप मत सोचिए, क्योंकि अगर आप भी अपने बारे में गलत सोचने लगेंगे तो निश्चित ही आगे बढ़ने में आपके जो रास्ते हैं वह बंद हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों दूसरी बात है कि जो काम दूसरे कर सकते हैं लेकिन मैं नहीं। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कोई काम नहीं है जो दूसरे कर सकते हैं लेकिन आप नहीं। आप हर काम कर सकते हैं, बस आपको खुद पर विश्वास रखना होगा। परिवार के सभी लोग और दोस्त मेरे निर्णय से सहमत हो यह जरूरी है। दोस्तों, यह सोच बिल्कुल ही गलत है। यह जीवन आपका है, आप इसके मालिक हैं। आपके द्वारा लिया जाने वाले महत्वपूर्ण निर्णय में हर व्यक्ति की रजामंदी जरूरी नहीं है। किसी की तरफ देखने की आवश्यकता नहीं है। आपका जीवन है, इसे अपनी तरीके से व्यतीत कीजिए। जी हाँ दोस्तों, इसे आप हमेशा खुश रहेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। तो दोस्तों, आप यह परम वाणी, परम ज्ञान अगर आपको सत्य लगा हो, इन पर यकीन हुआ हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि इन दो दिनों के समय अवधि में स्वयं मां लक्ष्मी आपके जीवन काल में, आपके पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या खुशखबरी, क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों, इन दो दिनों का समय अवधि में आपके जीवन में ढेर सारी खुशखबरियां आने वाली हैं। वहीं आपको यह भी बता दें कि आपका जीवन का एक अच्छा समय शुरू हो चुका है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि ज्योतिष का कहना है कि अब आपका बंद किस्मत खुलने वाला है। और हाँ दोस्तों, बताया तो यह भी गया है कि आपकी कुंडली में अब अचानक बड़ा उलटफेर हुआ है, जिसकी वजह से आपको बहुत ही खुशखबरियां मिलने वाले हैं। अब आप लोगों के आने वाले जीवन में किस्मत का पूरा का पूरा साथ मिलने वाला है। इतना ही नहीं दोस्तों, आपके जीवन में धन संपत्ति जो भी परेशानी चली आ रही थी, समस्त परेशानियों का अब चुटकियों में मां लक्ष्मी समाप्त कर देंगे और आपको पैसों से आर्थिक तंगियां दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों ध्यान रखें कि यह खुशखबरी आपको किसी न किसी तरह से फोन कॉल से, बिजनेस व्यापार से या फिर आपको पुश्तों पुराना धन अचानक या लक्ष्मी माँ की कृपा से मिल सकते हैं। अब आपके सारे सपने क्षण भर में दूर हो जाएंगे। दोस्तों, अपनी विचारधारा तथा योजनाओं पर अमल करने का उचित समय है। आप अपने कार्य को बेहतरीन तरीके से पूरा करने में समक्ष रहेंगे। घर की देखरेख तथा सुख सुविधाओं संबंधित कार्यों में भी आपका बेहतरीन समय व्यतीत होगा। घर में नजदीकी लोगों का आगमन होगा और माहौल सुखनुमा रहेगा। आपके मस्तिष्क में नई नई योजनाएं बनेगी जो कि घर तथा व्यवसाय दोनों के लिए बेहतरीन साबित होंगे, इसलिए उन पर तुरंत अमल करना भी शुरू करें।
ग्रह गोचर बहुत ही अनुकूल है। आपकी कोई आर्थिक योजना भलीभूति हो सकती है। अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे। मन में सुकून और शांति रहेगी। किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए चल रहे आपके प्रयासों को आज कामयाबी मिल सकती है। सामाजिक दायरा बढ़ेगा तथा कई प्रकार की गतिविधियों में व्यस्तता भी रहेगी।
घर की सुख सुविधाओं संबंधित खरीदारी परिवारजनों के साथ सुखनामा समय व्यतीत होगा। किसी भावी लक्ष्य के प्रति संभव है आपके प्रयासों में भी गति आएगी। साथ ही पिछले कुछ गलतियों से सीखकर अपनी कार्य प्रणाली में सुधार लाना कामयाबी देगा। कोई शुभ समाचार मिलने से आप अपने अंदर आत्मविश्वास और नई ऊर्जा महसूस करेंगे। अब अपनी कार्य प्रणाली में बेहतरीन सुधार लाएंगे। किसी विशेष कार्य के प्रति आपकी मेहनत कामयाब होगी। किसी विशिष्ट व्यक्ति मुलाकात भी हो सकती है। सुकून पाने के लिए आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय जरूर व्यतीत करें।
दोस्तों, इन दो दिनों का समय आपके लिए बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। सोची हुई योजना सफल होती हुई नजर आएगी। खुद को भावनात्मक रूप से बहुत अधिक सशक्त महसूस करेंगे। घर के वारिस सदस्यों के सहयोग आशीर्वाद से आपकी योजना को बल मिलेगा। बच्चे पढ़ाई के अलावा अन्य क्रिएटिविटी में भी रुचि लेंगे। साथ ही कुछ चुनौतियां रहेगी, लेकिन किसी भी परिस्थिति में अब अपना स्वाभिमान तथा आत्मबल कमजोर नहीं पड़ने देंगे। कोई उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने की संभावना है। युवा अपने भविष्य को लेकर की गई मेहनत के अनुकूल परिणाम पाने में सफल रहेंगे। वहीं दोस्तों, घर में रिश्तेदारों की आवाजाही होगी और कोई विशेष फैसला लेने भी उनका योगदान रहेगा। दोस्तों, बच्चों को अपनी पढ़ाई अथवा करियर से संबंधित समस्या का कोई समाधान मिलने से सुकून और राहत रहेगी। इस समय दोस्तों की गई यात्रा आपके लिए लाभदायक साबित होगी। आज का दिन घर के रखरखाव और त्योहारों को लेकर व्यस्तता बनी रहेगी। किसी विशेष कार्य को लेकर व्यस्तता बनी भी रहेगी, परंतु इसके परिणाम भी बेहतरीन मिलेंगे। युवा वर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे। दोस्तों, आज कोई ऐसा कार्य संभव होने वाला है कि आप खुद आश्चर्यचकित रह जाएंगे। स्वयं द्वारा लिए गए निर्णय ज्यादा प्रभावित रहेंगे। पुराने चल रहे विवादों को भी सुलझाने का उचित समय है। युवाओं को अपना कोई लक्ष्य निर्धारित करने में अनुभवी लोगों का सहयोग मिलेगा। आपका अपना व्यक्तित्व और अधिक निखारने की भी कोशिश रहेगी। इसलिए जीवन स्तर को और अधिक बेहतर बनाने के लिए आप कुछ संकल्प लेंगे और दोस्तों दृढ़ता से उसका पालन भी करेंगे। बुजुर्गों तथा वरिष्ठ व्यक्तियों के आशीर्वाद व अनुभव से बहुत अधिक कुछ सीखने का मौका मिलेगा। दोस्तों, इन दो दिनों के अंदर कोई अवसर मिलने वाला है जिसके लिए आप काफी समय से प्रयास कर रहे थे। अब अपनी प्रबल इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास के सहारे आप कई महत्वपूर्ण कार्य को अंजाम देने में समर्थ रहेंगे। धर्म कर्म के मामले में भी रुचि बनी रहेगी और मां लक्ष्मी का भी आशीर्वाद रहेगा। किसी कार्य को लेकर की गई मेहनत संबंधित सकारात्मक परिणाम सामने आने वाले हैं। कोई मन मुताबिक कार्य बनने से उथल पुथल भरी दिनचर्या से राहत मिलेगी। युवाओं को जैसा भी रोजगार संबंधित अवसर सुलभ हो हासिल कर लेना चाहिए। साथ ही दोस्तों, आज आपका कोई विशेष प्रयोजन हल होने वाला है। सिर्फ मेहनत और दृढ़ निश्चय रखने की जरूरत है। व्यक्तिगत व्यवस्था के साथ साथ पारिवारिक संबंधित गतिविधियों में भी आपका योगदान रहने से संतुष्टि रहेगी। कोई सुखद समाचार भी मिलेगा जो कि दोस्तों आपकी सारी थकान और तनाव को दूर कर देगा और यह चमत्कार मां लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से होगा।
दोस्तों, संतान प्राप्ति के लिए इच्छुक लोगों को आज कोई अच्छी खबर मिलने की संभावना है। सामाजिक और सोसाइटी संबंधी गतिविधियों में अपना योगदान दें, इससे कुछ नए लोगों के साथ संपर्क भी स्थापित होंगे। किसी नजदीकी रिश्तेदारों के घर धार्मिक आयोजन पर जाने का अवसर प्राप्त होगा। साथ ही दोस्तों, महत्वपूर्ण काम पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो तुरंत फैसला लें। माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपका वह काम सफल होगा। साथ ही दोस्तों, घर में भी साज सज्जा संबंधित किसी बदलाव पर योजना बन सकती है। महिलाएं पूरी तमन्ना के साथ सभी गतिविधियों को आसानी से व्यवस्थित करने में कामयाब रहेगी। वहीं दोस्तों, घर के रखरखाव अथवा परिवर्तन संबंधी योजना चल रही है तो उसकी भलीभूति करने का उचित समय आ गया है। घर में नजदीकी रिश्तेदारों का आगमन होगा तथा काफी समय बाद मेल मिलाप होने से सुखनामा वातावरण बना रहेगा। वहीं दोस्तों, अगर आपकी सावधानी के बारे में बात करें तो दोस्तों, लापरवाही और जल्दबाजी से नुकसान हो सकता है। हिसाब किताब के मामले में कुछ गलतियां हो सकती है। युवा वर्ग अपने किसी काम में विघ्न आ जाने से निराश हो सकते हैं, लेकिन हिम्मत हारने की बजाय पुनः प्रयास करें। दोबारा किए गए प्रयास सफल रहेंगे। वहीं दोस्तों, किसी भी मामले को गुस्से और आवेश में आकर सुलझाने की बजाय शांति से हल निकालें। घरेलू मामलों में बिना सोचे समझे भावनाओं में बहकर किया गया खर्च आपकी बजट को गड़बड़ा सकता है। दूसरों की व्यक्तिगत मामलों में हस्तक्षेप करने की बजाय अपने कार्यों पर ध्यान दें। दोस्तों, दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लिए तथा अपनी भावनाओं पर काबू रखें, वरना कोई आपका फायदा उठा सकता है। दोस्तों, दिल की बजाय दिमाग से निर्णय लें तथा अपनी भावनाओं पर काबू रखें, वरना कोई आपका फायदा उठा सकता है। व्यर्थ के कार्यों में धन व्यय होने की योग बन रहे हैं। भूमि या वाहन संबंधित लोन लेने से पहले किसी की सलाह अवश्य लें। साथ ही किसी नजदीकी संबंधी के साथ, वहीं दोस्तों किसी नजदीकी संबंधी के साथ कुछ बहसबाजी हो सकती है, जिसकी वजह से आपके अंदर शक और वहम जैसी स्थिति बनने की आशंका है। जल्दबाजी में आकर कोई भी निर्णय न लें। इस समय व्यक्तिगत जीवन से जुड़े किसी भी कार्य में रिस्क लेना भी नुकसानदायक रहेगा। दोस्तों, दूसरों के व्यक्तिगत कार्यों में अपना हस्तक्षेप और अधिकार न रखें, इससे संबंधों में कटुता आएगी। भाइयों के साथ संबंध मधुर रखने में आपका योगदान अनावश्यक है। अगर कोई मदद भी करनी है पड़े तो दोस्तों संकोच न करें। बच्चे त्योहार की खुशी के साथ साथ पढ़ाई में भी ध्यान दें। दोस्तों, ज्यादा दरियाली की बजाय व्यवहारिक दृष्टिकोण रखें। भावनाओं में बहकर कुछ निर्णय गलत भी हो सकते हैं। पारिवारिक गतिविधियों पर बहुत अधिक खर्च होने से कुछ चिंता की स्थिति रह सकती है। मन में नकारात्मक विचार न उपजने दें। साथ ही कहीं भी वाद विवाद की स्थिति बनने पर अपने गुस्से और शब्दों पर काबू रखें, वरना स्थिति और बिगड़ सकती है। युवाओं को अपने किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए बहुत अधिक प्रयास करने होंगे, इसलिए व्यर्थ की गतिविधियों में अपना समय नष्ट न करें।
वहीं दोस्तों, महिलाओं को अपने व्यक्तिगत तथा प्रोफेशनल गतिविधि के बीच तालमेल रखने में कुछ समस्या आ सकती है। गुस्से और आवेश जैसे नकारात्मक बातों पर काबू रखना आपके लिए बहुत ही जरूरी होगा। भाई अथवा किसी नजदीकी संबंधी के साथ पारिवारिक मुद्दों को लेकर कहासुनी होने की भी आशंका है। दोस्तों, युवा लोग विशेष रूप से ध्यान रखें कि वक्त के साथ एक्टिव रहना जरूरी है। आलस की वजह से दूसरों पर काम डालने का प्रयास न करें। बेहतर होगा कि महत्वपूर्ण काम स्वयं ही निपटाएं। ज्यादा आत्मकेंद्रित होना और सिर्फ अपने बारे में सोचना नजदीकी संबंधों में कटुता ला सकता है। वहीं दोस्तों, अवांछित लोगों से दूरी बनाकर रखें, क्योंकि इसमें समय और पैसे की नुकसान के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। आपका संकालु स्वभाव आपके लिए, घर परिवार के लिए चिंता का कारण बन सकता है। संतान के ऊपर अधिक रोक टोक न करें। मित्रवता व्यवहार रखना उनके मनोबल को बढ़ाएगा। साथ ही दोस्तों, पड़ोसियों के साथ किसी व्यक्तिगत मामले को लेकर कहा सुनी हो सकती है, जिसका असर आपकी संबंधों पर भी पड़ेगा। शांति से समस्याओं को सुलझाना आपके लिए उचित रहेगा। कभी-कभी सभी को खुश रखने का प्रयास में अपने लिए परेशानियां उत्पन्न कर लेंगे। किसी भी काम में वारिस लोगों की सलाह अवश्य लें, इससे आप अच्छे मार्ग चुन पाएंगे। दोस्तों, अपने व्यक्तिगत योजना किसी के साथ शेयर करना आपके लिए हानिकारक रहेगा। समझदारी से तथा प्रैक्टिकल होकर कोई निर्णय लें। भविष्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गतिविधियों पर पहले से ध्यान दें। ज्यादा जिम्मेदारियों की वजह से भी तनाव रह सकता है, इन पर ध्यान रखें। वहीं दोस्तों, व्यवसाय की बात करें तो दोस्तों, त्योहारों की वजह से व्यवसाय में व्यस्तता रहेगी। काम की अधिकता की वजह से अपने ऊपर ज्यादा जिम्मेदारियां ना लें। धन संबंधित मामलों में किसी के साथ साझेदारी ना करें। ऑफिस में माहौल सुकून भरा रहेगा, अधिकारियों का सहयोग भी मिलेगा। बिजनेस में काम ज्यादा रहेगा, लेकिन फायदा ठीक ठाक ही मिल जाएगा। इसलिए सही वक्त का इंतजार करें, नई योजना पर अभी निवेश ना करें। सरकारी कामकाज को लेकर अधिकारियों से अच्छा तालमेल रखने से रुके कामों में तेजी आएगी। दोस्तों, कारोबार बढ़ाने की कोई योजना चल रही है तो दोस्तों बहुत अच्छे से पूरी हो जाएगी, बेहतर नतीजे भी मिलेंगे। सेल्स टैक्स जीएसटी से जुड़े काम जल्दी पूरा कर लें। किसी बड़े अधिकारी अथवा राजनीतिक से आपकी मुलाकात फायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, अधिकतर व्यावसायिक कार्य निर्विघ्न पूरे होते जाएंगे, इनकम सुधरेगी। नए काम और लोन के मामलों पर दोबारा विचार करने की जरूरत है। राजकीय मामलों को निपटाने के लिए समय उचित है। ऑफिस में किसी सहयोगियों के साथ कोई समस्या हो सकती है, दोस्तों सावधान रहें। साथ ही अपने व्यावसायिक पार्टियों के साथ संबंधों को और अधिक मजबूत करने की जरूरत है। इससे आपको बेहतरीन ऑर्डर भी मिलने की संभावना है। खानपान से संबंधित व्यवसाय में फायदा रहेगा।
नौकरी पेशा लोगों को मन मुताबिक कार्यभार मिलेगा, साथ ही प्रमोशन भी संभव है। दोस्तों, कार्यभार पर कामकाज का बोझ बढ़ेगा, इनकम भी बढ़ेगी। सभी काम समय पर निपटाने की कोशिश करें। इस समय किसी भी नई योजना या प्लानिंग पर काम करना नुकसानदायक रहेगा। सरकारी नौकरी में कोई अतिरिक्त ड्यूटी भी लग सकती है। दोस्तों, व्यवसाय में कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। हालांकि आपके द्वारा कार्य प्रणाली में लाया गया परिवर्तन उचित साबित होगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित गतिविधि में फायदा होगा। राजनीति से जुड़े लोगों को कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। नौकरी में अधिकारियों से मदद भी मिलेगी। दोस्तों, कारोबार में यथावत स्थिति ही रहेगी। कुछ ऑर्डर मिलने से राहत मिलेगी। इसमें सभी कार्य अपने देख रेख में ही निपटाने का प्रयास करें। किसी कर्मचारी का नकारात्मक रवैया आपको परेशान कर सकता है। ऑफिशियल कार्य बिना दिक्कत के होते जाएंगे। दोस्तों, व्यवसाय में आपकी बेहतरीन कार्य प्रणाली से चल रही परेशानियों में अब कुछ ठहराव आएगा तथा परिस्थितियां बेहतरीन होनी शुरू हो जाएगी। पार्टनरशिप के लिए भी कोई प्रपोजल आ सकता है। नौकरी पेशा लोगों को बदलाव संबंधित अवसर भी मिल सकता है। वहीं दोस्तों, बिजनेस में किसी तरह की भी यात्रा स्थगित रखें, क्योंकि आज इनमें नुकसान ही होने की आशंका है। अपनी गतिविधियों को दूसरों के समक्ष बयान न करें, अन्यथा कोई अन्य व्यक्ति इसका फायदा उठा सकता है। नौकरी पेशा लोग अत्यधिक कारोबार की वजह से परेशान रहेंगे, लेकिन दोस्तों आपका वह रास्ता भी मिलेगा जो कि आपके लिए फायदेमंद रहेगा। लेकिन दोस्तों, आपका कोई कामयाबी का भी रास्ता मिलेगा, वह दोस्तों आपको फायदा भी, लेकिन दोस्तों आपका कोई कामयाबी का भी रास्ता खुलेगा और उसमें आप कामयाब भी होंगे। साथ ही मौजूदा समय में चल रहे बिजनेस के कामों के साथ नए काम में भी फायदा बढ़ाने के मौका मिल सकता है। कला और मीडिया क्षेत्र से जुड़े व्यवसाय में आज अप्रत्याशित लाभ होने की उम्मीद है। विदेशी कंपनियों में कार्यस्थल लोगों को बॉस से प्रसन्नता मिलेगी। दोस्तों, व्यवसाय में सभी गतिविधि में अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखें और सभी कार्य अपनी देखरेख में ही करवाएं, क्योंकि कर्मचारियों की लापरवाही से नुकसान हो सकता है। ऑफिस की मीटिंग में किसी महत्वपूर्ण विषय पर सकारात्मक चर्चा रहेगी, जिसमें आपका भी फायदा रहेगा।
किसी व्यवसाय में साझेदारी की योजना बन रही है तो तुरंत उस पर अमल करें। इस समय परिस्थितियां लाभदायक है। साथ ही धन प्राप्ति के गृह योग बने हुए हैं। कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार का परिवर्तन करना भी लाभदायक रहेगा। व्यावसायिक गतिविधियों इन दिनों में सकारात्मक हलचल का समय है। महत्वपूर्ण ऑर्डर मिलने से आर्थिक स्थिति काफी बेहतर हो जाएगी। दोस्तों, आपकी योजना सफल रहेगी। आने वाले दिनों में इनके उचित परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों, आप पिछले समय में जिन कामों को आप पूरा करने के लिए कोशिश कर रहे थे, मां लक्ष्मी की कृपा से वह पूरे होते जाएंगे। इनकम बढ़ने की भी प्रबल संभावना बन रही है। युवाओं को अपने करियर से संबंधित अच्छे मौके मिल सकते हैं।
वहीं दोस्तों आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो सिर दर्द व मानसिक थकान रहेगी। कुछ समय अपने रुचिपूर्ण कार्य में समय लगाने से सुकून मिलेगा। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु वर्तमान वातावरण की वजह से अपना खान पान और दिनचर्या में समेत रखें।
दोस्तों खान पान के प्रति सावधानी बरतें, अपच और एसिडिटी की समस्या रहेगी। ज्यादा तले भुने पदार्थों का सेवन से परहेज करें। स्वास्थ्य संबंधित कोई पुरानी समस्या दोबारा उभर सकती है। मौसम से भी अपना बचाव रखें। दोस्तों वायु तथा पेट से संबंधित दिक्कतें रहेगी। ज्यादा गरिष्ठ और तली भोजन खाने से परहेज करें। पाचन प्रणाली को मजबूत बनाने के लिए पौष्टिक खान पान रखें तथा आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें। वहीं दोस्तों मन में वहीं दोस्तों मन में कुछ चंचलता रहने से अपने कार्य पर फोकस रखना मुश्किल होगा। उदासी और आलस जैसी स्थिति हावी ना होने दें। अत्यधिक थकान और तनाव की वजह से स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव पड़ेगा। कुछ समय अपने आराम के लिए भी समय जरूर निकालें। मानसिक रूप से थकान और सुस्ती जैसी बातें हावी रहेगी। सकारात्मक बने रहने के लिए आध्यात्म तथा ध्यान का सहारा लें और शांत चित्त बने रहें। आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु अपना इन्फ्यूज मजबूत रखने के लिए आयुर्वेदिक चीजों का सेवन करते रहें और रोज सुबह योगा और व्यायाम करें। आपका शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। दोस्तों वर्तमान वातावरण की वजह से लापरवाही बिल्कुल न बरतें। अपनी दिनचर्या व्यवस्थित रखने से स्वास्थ्य में सुधार आएगा। तनाव और चिंता करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। एसिडिटी व गैस जैसी समस्या रह सकती है। अत्यधिक गरिष्ठ और तला हुआ खाने से भी बचें। दोस्तों वर्तमान वातावरण का दुष्प्रभाव स्वास्थ्य को प्रभावित करेगा। अपना इम्यून सिस्टम मजबूत रखें, योगा अवश्य करें। साथ ही महिलाएं अपने स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंतित रहेगी। इन्फेक्शन अथवा जोड़ों के दर्द की समस्या परेशान भी करेंगे।
वहीं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच घर की किसी समस्या को लेकर वैचारिक मतभेद रहेंगे। प्रेम संबंध में एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना रहेगी। पति पत्नी पारिवारिक व्यवस्था को लेकर कुछ परेशान रहेंगे। प्रेम संबंध को विवाह के लिए पारिवारिक स्वीकृति मिलेगी। चलिए तो बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों माँ लक्ष्मी को ये फूल अति प्रिय है और माँ लक्ष्मी स्वयं कमल के फूल पर विराजमान रहती है। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करते समय अपने हाथों में कमल या गुलाब का फूल रखें और उनको माता लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर दें। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और तरक्की के योग बनते हैं। दोस्तों शुक्रवार के दिन घर के बनी हुई पहली रोटी गाय को खिला दें, इससे आपकी धन आवक बढ़ेंगे। मैं दोस्तों अब बात करता हूं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों मां लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।